अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो मैंने सोचा फिर आज आपसे कोई अच्छी बात शेयर की जाए, जो शायद मेरी वीडियो किसी एक पर्सन को या किसी ऐसे इंसान के पास से गुज़र जाए जो थोड़ा सा डिप्रेस्ड हो, एंजाइटी में हो, परेशान हो और शायद मेरी वीडियो उसके किसी थोड़े से भी काम आ जाए। कभी कभी हम ना कुछ चीज़ों को समझ ही नहीं सकते। यूँ स्क्रॉल करते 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 हमारे सामने कोई वीडियो आ जाती है, बेसिकली वो अल्लाह के सिग्नल्स होते हैं हमें, जो कि हमें समझ में नहीं आता, लेकिन हमें समझना चाहिए। वो हमें कोई हमारे दिमाग में कश्मकश चल रही होती है, कोई सवालात होते हैं, उसका कहीं ना कहीं उसमें जवाब छुपा होता है। तो आज मैं ये बताना चाह रही थी कि हम सो सोचते हैं कि बीमारी आ गई, क्यों आ गई, मैं ही क्यों, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, बाकी तो सब ठीक है, इर्द गिर्द कोई नज़र घूमती है तो वो तो ठीक है, मैं ही क्यों, मैं तकलीफ़ में क्यों हूँ? तो अब आ गई, अल्लाह की तरफ से आ गई। और जब अल्लाह कहता है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ, तो सब्र और जबर में बहुत फ़र्क है। सब्र हमें करना होता है इस तरह से कि हम शुक्र गुजारी से अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाएं, और जबर होते कि बस अब आगे अब क्या करें, बर्दाश्त करना है जैसे तैसे करके, उसमें हम शिकवे भी करेंगे, शिकायतें भी करेंगे। लेकिन सब्र करने वालों के साथ अल्लाह पाक है और मुश्किल के साथ आसानी है। अल्लाह पाक ने बोला है ये। अब आ गई है बीमारी, क्या कर सकते हैं, तकलीफ़ होगी पर गुजारनी तो है। तो जब हम तकलीफ़ से गुजरते हैं तो आपको क्या लगता है, मेरा रब तकलीफ़ को रायगा जाने देगा? आपको उसका फ़ायदा नहीं होगा? ज़रूर होगा। वो किसी पे जुल्म नहीं करता, अपने मोमिन बंदे को ही वो आजमाइश में डालता है और वही ज़ात ही उससे निकाल सकती है। वो तो सिर्फ देखता है ये बंदा मेरा प्यारा है, ये मेरी तरफ लौटेगा, ये मुझसे दुआ करेगा, अल्लाह को पसंद है। जो बंदे पसंद आ जाते हैं ना, उन्हीं को वो अपने पास बुलाते हैं कि मुझसे मांगेंगे अब। और जब हज़रत अयूब को अल्लाह पाक सेहत दे सकते हैं तो हमें नहीं दे सकते? जो एक माँ से सत्तर गुना ज़्यादा हमसे मोहब्बत करता है, तो फिर मायूसी कैसी? दुआ मांगो अल्लाह से तो ऐसे मांगो कि मिलना ही मिलना है, इतनी तवक्कल होनी चाहिए, मिलना ही मिलना है। ये नहीं हो सकता कि अल्लाह से मांगो और ये सोचो कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा। होगा, ज़रूर होगा। यकीन बहुत मैटर करता है, आप यकीन रखें, वो रब की ज़ात रायगा नहीं जाने देती दुआओं को। और जिस किसी के पास मेरी वीडियो जाती है, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। मेरे नसीब की, मेरी सेहत के लिए आप सबकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।